हाई फ्रेंद्स एक बार फिर मैं आपके लेकर आई हूं एक इजी और टेस्टी रेसिपी जो कि बच्चों के साथ साथ बड़ों को भी खाने में बहुत पसंद आएंगे वो है कर्ड राइस कर्ड राइस खाने में बहुत टेस्टी होते हैं और काफी हेल्डी भी होते हैं कर्ड राइस साथ इंडिया की दिश है और यह खाने के बाद खाया जाता है लेकिन नौर्थ इंडियांस इसे खाने में ही खा लेते हैं तो आएए देखें यह कैसे बनता है delicious curd rice बनाने के लिए 3 cups of boiled rice हम इस्तिमाल करेंगे 3 cup उबले हुए चावल है यह बास्मती राइस है 2 cup दही गाड़ा दही आप इस्तिमाल करें 1 cup खीरा कसा हुआ 1 cup गाजर कसी हुई आप चाहें तो red कलर की गाजर भी ले सकते हैं red या orange कोई भी इस्तिमाल कर सकते हैं एक चम्मच सर्सों एक चम्मच नमक और आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर वन टेबल स्पून ओयल टू टी स्पून यानि दो चम्मच कसा हुआ अद्रक एक बड़ी हरे मिर्च बार इकटी हुई कर्ड राइस को एक अच्छा फ्लेवर देने के लिए और एक अच्छी अरोमा देने के लिए हम यहां इस्तिमाल करेंगे 25 के करीब पत्तियां कड़ी पत्ते की द्यान रहे चावल जो है वह आपके ठंडे होने चाहिए गरम राइस यहां पर आप इसमाल नहीं करेंगे यह ठंडे खाय जाते हैं अब सबसे पहले हम इसे बड़े बोल में डालेंगे अपने उबलेवे चावलों को अब इसमें आप मिक्स करें दही को दही को थोड़ा सा अब फेंच लें राइस में मिक्स करें इस बात का भी ध्यान रखें कि आपका जो दही है वो खाने में खट्टा ना हो अब इसमें मिक्स करेंगे कुकुम्बर कसा हुआ खीरा और अब डालेंगे गाजर साथ ही हम डालेंगे अद्रक और कटी हुई बारी हरी मिर्चे इन्हें आप डालकर अब अच्छे से मिक्स कर लें अच्छे से सब मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे नमक और काली मिर्च इन्हें भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक बार और इन्हें एक सरफ रखकर हम बनाएंगे अपना छोक सरसों का जो हम इसमें डालेंगे चौक बनाने के लिए अब एक पैन में ओयल डालें इसे हाइड फ्लेम पर एक मिनट तक गरम करें तेज गरम ओयल में सरसो आइड करें और इसे बूने कुछ तेर तक जब तक कि ए कलर चेंज ना कर लें जैसा कि आप देख रहें यह दाख कलर से लाइट कलर में चेंज हो गई यह बन चुकी है पकट चुकी है इसे घयस को बंद करें गास बंद करने के पाद इसमें करी पत्ता अब इस बनाय चोक को हम अपने कर्ड राईस के ओपर डालेंगे इस तरह और इन्हें अच्छे से करेंगे आये इन्हें अच्छे से अoberज कर लेते हैं फ्रेग्रेंस बहुत अच्छी आ रही है अरोमा जो है यह सर्सों का और कड़ी पत्ते का काफी अच्छा निखर के आ रहा है इसे मिक्स कर लेंगे और आप इसे रेफ्रिजेरेटर में रखें 15 मिनिट के लिए ठंडा होने के लिए और उसके बाद इसे सर्व करें और इंजॉ जुँ आस्थरिजेर रहा है और इसे पारीजेर से ले एखेजर और इसे सर्वी आप।